आज की क्लास में हम हेयर का डेवलपमेंट पढ़ेंगे। हेयर स्पेशलाइज्ड लंबे लंबे थ्रेड के आकार के सिलिंड्रिकल आउटग्रोथ्स होती हैं एपिडर्मिस की, और hairs, presence of hairs is the characteristic feature of the mammals. Hair जो होती है वो स्किन में एक पिट में पाई जाती है जिसे हेयर फॉलिकल कहते हैं। एक पिट में पाई जाती है स्किन में, ये पिट है, इसमें ये पाई जाती है जिसे हेयर फॉलिकल कहते हैं। हेयर फॉलिकल जो होती है वो ट्यूब्यूलर डाउन ग्रोथ है मेल्पिगियन लेयर की, एपिडर्मिस की। जो ये मेल्पिगियन लेयर होती है या हम इसको स्ट्रेटम जर्मिनेटाइवम भी कहते हैं, उसकी डाउन ग्रोथ के कारण ये बनता है हेयर फॉलिकल, जो कि डीप डर्मिस में जा रहा है। ये आप देख सकते हैं डीप डर्मिस में ये जाता है हेयर फॉलिकल। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो बेस पर जो हेयर फॉलिकल होता है वो डायलेट हो जाता है, और डायलेट ये होकर या हम कहें कि डायलेट होता है या इवेजिनेट हो जाता है, और इवेजिनेट होकर ये हेयर पेपिला बना लेता है, और हेयर पेपिला में डर्मिस से ब्लड वेसल्स और नर्व एंडिंग्स एंटर होती हैं, जो कि जो एडजेसेंट जो सेल्स होते हैं डेवलपिंग हेयर जो बनाते हैं उनको ये नरिश करती हैं। आप देखेंगे कि जो ये ब्लड कैपिलरीज वगैरह जो होती हैं, जो पास के जो सेल्स होते हैं उनका नरिशमेंट उनको प्रोवाइड करती हैं। तो इससे क्या होता है, जो सेल्स होते हैं उनका प्रोलिफरेशन होता है, वो नंबर में बढ़ते हैं, उनकी ग्रोथ होती है, और रैपिड ग्रोथ के कारण एक बल्ब के जैसा स्ट्रक्चर ये बन जाता है, जो ये देख रहे हैं आप। तो हेयर बल्ब इसको हम कहते हैं, बल्ब के आकार का ये स्ट्रक्चर बनता है, तो हेयर बल्ब ये बन जाता है। और यहाँ से आप देख रहे हैं हेयर बल्ब से एक एलोंगेटेड स्ट्रक्चर निकल रहा है, सिलेंड्रिकल शेफ्ट निकल रही है, ये इसके बल्ब से सिलेंड्रिकल शेफ्ट ये निकल रही है, और इसे हेयर रूट कहते हैं या हम इसको बेस भी कहते हैं। बार बार कांस्टेंट एडिशन सेल्स का जो होता है इसके बेस पर या हेयर रूट पर, उसके कारण ये लंबी होती चली जाती है, इसका एक्सटेंशन होता चला जाता है और अल्टीमेटली क्या होता है, ये स्किन को पियर्स करके ये बाहर निकल जाती है एपिडर्मिस से, ये को पियर्स करती हुई ये स्किन से ये बाहर निकल जाती है as a column of cells. जैसे ही ये बाहर आता है, हेयर सेल्स बाहर आती हैं, वैसे ही इनका कॉर्निफिकेशन हो जाता है, they become cornified या हॉर्नी हो जाती हैं और ये मर जाते हैं। तो इसमें एक्चुअली जो स्ट्रक्चर आप बाहर देखते हैं, हेयर जो देखते हैं, हेयर शाफ्ट जो देखते हैं, वो क्या होती है, it is dead structure. खाली जो उसका रूट होता है हेयर का वो लिविंग होता है, बाकी जो ऊपर जो आपको स्किन के ऊपर जो दिखाई देता है वो डेड होता है। आप देखेंगे कि जो हेयर है वो टूटे नहीं, ब्रिटल ना हो, उसके लिए आप देख सकते हैं इसमें ऑयली सिक्रीशंस होते हैं। तो आप देख रहे हैं हेयर फॉलिकल के बेस नेक पर आप देख सकते हैं एक फ्लास्क से शेप्ड स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है। ये ग्लैंड है जिसे कहते हैं ऑयल ग्लैंड या सीबेशियस ग्लैंड। ये ऑयल सिक्रीट करता है और जो हेयर है उसको लुब्रिकेट करता है, या आप कहें कि इसको ऑयली रखता है और नरिश करता है हेयर को। और इस सीबेशियस ग्लैंड जो होती है, इसके अलावा हम देख सकते हैं सीबेशियस ग्लैंड के अलावा एक और चीज़ जो आपको यहाँ दिखाई दे रही है वो है अरेक्टर पिलाई मसल या इरेक्टर पिलाई मसल, जो हेयर्स के बेस पर ये अटैच्ड है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर अटैच्ड रहती है। और ये जो है हेयर फॉलिकल से अटैच्ड है, आप देख सकते हैं ये इरेक्टर पिलाई मसल, और ये हेयर को इरेक्ट रखती है, ये हेयर को सीधा रखती है। क्रॉस सेक्शन में अगर आप बाल को देखें तो क्रॉस सेक्शन जो है उसके अंदर अगर हम हेयर को देखते हैं तो हेयर में क्या-क्या चीज़ें आपको दिखाई देती हैं क्रॉस सेक्शन में। ये क्रॉस सेक्शन है इसका हेयर का। तो क्रॉस सेक्शन में आप देख सकते हैं तीन रीजन्स आपको दिखाई दे रहे हैं। बाहर क्यूटिकल है, आउटर क्यूटिकल जो माइक्रोस्कोपिक स्केल्स का बनी हुई है क्यूटिकल, आप देख सकते हैं ये, ये वाला क्यूटिकल है। इसके बाद ये कॉर्टेक्स रीजन है। कॉर्टेक्स रीजन में आप बहुत सारे सेल्स देख रहे हैं, बल्क में सेल्स हैं, श्रिवल्ड सेल्स हैं और इसके अंदर पिगमेंट्स भी हैं।
पिगमेंट सेल्स भी इसमें होते हैं और इनर जो है वो मेडुला है, मेडुलरी एक्सेस है और इसमें आप देख सकते हैं इसके अंदर एयर स्पेसेस है, जो हेयर में एयर स्पेसेस होती हैं, लार्जर हेयर्स में एयर स्पेसेस होती हैं, वो इसमें पाई जाती हैं। आगे इसमें हम देखें तो एक्चुअली जो यहाँ पर जो कलर जो होता है हेयर का जो कलर, वो यहाँ पर जो कॉर्टेक्स में पिगमेंट सेल्स होते हैं उनके कारण हेयर का कलर होता है, जो हमारे बालों का रंग होता है। इसके अलावा कई बार आप देखते हैं सफ़ेद बाल होते हैं तो वो एब्सेंस ऑफ पिगमेंट होता है, जो कॉर्टेक्स के सेल्स में पिगमेंट पाया जाता है वो नहीं होता है। और रिफ्रैक्शन होता है, जो एयर स्पेसेस जो होती हैं मेड्यूला में, उनके रिफ्रैक्शन के कारण भी वो बाल सफ़ेद दिखाई देते हैं। तो ये है। इसके बाद हम इसमें देखेंगे कि हेयर का जो क्या-क्या हेयर के यूजेस होते हैं। कुछ हेयर के जो यूजेस हैं वो हैं कि mammals में हम मेनली देख रहे हैं तो हेयर जो होते हैं ये it imparts colour and camouflage. जैसे कि हम देखें कि जो भालू होता है वाइट, जो स्नो उसमें पाया जाता है, आप देखें कि वाइट बेयर जो होता है तो स्नो में क्योंकि वो पाया जाता है तो स्नो का कलर वाइट होता है, उसकी बॉडी का, उसके जो हेयर होते हैं उसके शरीर पर उसका रंग भी सफ़ेद होता है, तो वो कीमोफ्लाज होता है, सराउंडिंग से वो मैच करता है, उसको एनिमी से प्रोटेक्ट करता है। इसके अलावा जो हेयर होते हैं वो इंसुलेटिंग शीट बनाते हैं और एयर को ये ट्रैप करते हैं और बॉडी से हीट के लॉस को कम करते हैं। इसके अलावा हम देखें तो जो एनिमल, जिन एनिमल्स में फर होता है, बॉडी पर फर पाया, जैसे रैबिट्स वगैरह हैं उनमें फर पाया जाता है, तो ये एक प्रोटेक्टिव कवरिंग या ब्लैंकेट बना देता है, पोर्टेबल ब्लैंकेट बना देता है शरीर पर और ठंड से उन्हें बचाता है। इसके अलावा हम देखें विब्रिसी होती हैं, विब्रिसी जैसे आप देख सकते हैं बिल्ली के मूछें जैसी जो होती हैं, विब्रिसी उनको कहते हैं, तो वो उनमें उनके जो एंड्स होते हैं, उनके बेसिस जो होते हैं, उन पे नर्व एंडिंग्स होती हैं विब्रिसी के, तो ये टेक्टाइल रिसेप्टर्स का काम करती हैं। इसी प्रकार से हम देखें आँखों में जो के ऊपर जो पलकें होती हैं, आई लैशेज होती हैं, और जो हेयर्स होते हैं अपने नॉस्ट्रल्स में, नाक में जो हेयर होते हैं वो डस्ट पार्टिकल्स को आँखों में और नाक में अंदर जाने से रोकते हैं। इसके अलावा कुछ जो अदर ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हम कहें बैक्टीरिया या कुछ और चीज़ें जो होती हैं उनको भी ये रोक लेते हैं। इसके अलावा बड़े बड़े जो बाल जो काऊ की पूंछ पे पाए जाते हैं, घोड़े की पूंछ पे पाए जाते हैं, वो हार्मफुल इंसेक्ट्स से उनको प्रोटेक्ट करते हैं, मक्खियाँ भगाने के काम में भी वो उनको लेते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम इसमें एपिडर्मल ग्लैंड्स पढ़ेंगे जो mammals में पाए जाते हैं।